तब सब्सक्राइब कि करता हूं दा हिंदुस्तानी लेड के एक दम fresh एपपीसोड में तो जैसे कि मैं डेली क्या टेक्स लेकर आता हूं वैसे आज भी कुछ टेक्स अपडेट्स लेकर आया हूं आपके लिए जो आपके लिए भी हो सकते हैं जो आपको टेक के वर्ड में अपडेटी रखेंगे तो जो हम पहले अपडेट की तरफ अपने बढ़ते हैं तो यार पहला अपडेट हमारे पास आ रहा है गूगल की तरफ से गूगल ने अपना मीट जो इनका गूगल मीट वीडियो कॉंफरेंसिंग एप है उसके लिए इन्होंने ऑफिशली अनाउंस कर दिया है कि जो इनका गूगल मीट इंडिया वर्जन आएगा उसमें बैग्राउंड नौइस कैंसलेशन सपोर्ट करेगा मतलब आटिफिशल इंटलिजेंस के आपके क्लाइन के उपर या आप पड़ा रहे हो तो स्टूडेंस के उपर भी एक बहुत गंदा इंप्रेशन डालती है अगला अपडेट हमारे पास आ रहा है हुआ है की तरव से हुआ है ने एक पेटेंट फाइल करा है स्मार्टफोन डिजाइन का जिसमें वो क्लेम करते यार जो अब आपके पास जैसे कोई फोन है उसका लेंस कैमरा लेंस वहीं पर अटाइज जाता है ठीक है अब उन्होंने एक ऐसा पेटेंट फाइल करा है जिसमें आप उसको निकाल भी सकते हैं लगा भी सकते हैं मतलब डिटेचेबल भी रहेगा अटेज भी कर सकते हैं आ जैसे आपके पास 12 मेगापिक्सल का अपने फोन खरीदा आपको चाहिए 16 मेगापिक्सल तो आपकुछे में एक्स्टा मेगापिक्सल वाले लेंस इसको उसमें अटाइच कर सकते हैं जैसे हम डी एसलर में करते आ रहे हैं यह एक अच्छा इनोवेटिव आडिया है इससे क इसको बैटरा को हुआ है यार 6800 एमेज की बैटरी है वाइसाब मतलब आपके तीन से चार दिन आराम से निकाल देंगे जब अगर आप अपजी नहीं खेले तो दो वेरियंट में आ सकता है एक चार जी भी हो सकता है एक छे जी भी वेरियंट हो सकता है इसकी प्राइसिंग 10,999 की ठीक है अगर यह 15,000 में आता है तो यार बहुत अच्छा टकर मिलेगा सैमसंग ऐसे बड़ी बैटरा वाले फोन लाता रहता है तो अगला अपडेट हमारे बास आ रहा है यार इंस्ट्राग्राम से इंस्ट्राग्राम तियारी कर रहा है या टिक टोक को वापिस रान रहता है और उस हिसाब से इस प्लैटफॉर्म को लांच करेंगे यार यह एक अच्छा प्लैटफॉर्म निकल के सामने आ सकता है टिक टोक का अल्टरनेटिव जहां पर हमें सेक्योर्ट सेक्योर्टी भी मिलेगी कि हाँ भी हमारा डाटा सिक्योर है कॉन्फिडेंस भी रहे यार यह बहुत बड़ा नुकसान है उनका बड़ यार ऐसी ऐसी चीजे होती रहती है हम हमारे चंद्रियान को ही देख लें तो यार वहां पे भी विक्रम लेंडर के साथ जो हुआ वह हमें पता है हम सब कुछ अच्छा एक्सपेक्ट कर रहे हैं कुछ गल्थ हो जाती है च स्पेस स्टेशन पर कुछ फॉल्ट आया था जिसके वज़े से यह प्रॉब्लम आई है अगला अपडेट हमारे पास आ रहा है सैमसंग के टैब S7 की दरव से यार जो की 5G के साथ सपोर्टेड रहेगा और जल्दी इंडिया में लॉंच हो सकता है सुपर अमुलेट डिस्प्ले के साथ आएगा जो इसके अंदर प्रोसेसर आएगा वो स्नैप्ट्रागन 865 प्लस चिपसेट के साथ यह फोन लॉंच हो सकता है और इसकी डिस्प्ले होएगी न चारो तरह से मतलब स्लिम बेजल के साथ होएगा यार मेरे को समझ में नहीं आ रहा है टैप में स्लिम बेजल मतलब आपको पकड़ने के लिए भी स्पेस चाहिए होता है टैप को हैवी भी होता है थोड़ा सा चलो देखते हैं क्या होएगा पर यही सब नहीं इसके साथ एक और चीज रहेगी क्यारा से बारा इंच की इसकी डिस्प्ली रहेगी और एस पैन स्टैलस के साथ आएगा जो कि इनके मतलब टैप सीरिस का रहता ही है यह तो कॉमन सी बात है अगला जो हमारे बास अपडेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है सैमसंग गैलेक्सी नौट 20 के लांच को लेकर इस इतना ही नहीं इसके साथ साथ इसकी कुछ स्पैसिफिकेशन भी निकल के आ रही है कि यह सैमसंग के एक्जनोस 992 सिस्टम और चिप्स पे बेज हो और इसके साथ साथ इसका एक हाइस वेरियंट जो होएगा वह 108 मेगा पिक्सल का कैमरा सपोर्ट करेगा 4500 मह की इसकी बैट अबडेट आ रहा है वह आ रहा है हमार बाद डगडगो की तरह से तो जैसे कि मैंने पहले पिछली एक वीडियो में बताया था कि डगडगो को इंडिया के इंडियन सर्विस प्रोवाइडर्स नहीं आई एस पीजने बैं कर दिया बंद कर दिया इसकी वेबसाइट नहीं चल रही है यह एक्चुली वेबसाइट नहीं है सर्च इंजन है यह चल नहीं रहा है इस पर सर्चिंग नहीं हो रही है तो एक एथिकल हेकर है जिसने यह क्लेम कराया अमेरिका से कि यह जो डगडगो वेबसाइट वेब सर्च इंजन है यह यूजर का डाटा लेता था उस कि हाँ यह ऐसी हरकत करते थे तो यह सोचने वाली बात है अगला अपडेट हमारे बाद आ रहा है यार जियो मीट की तरफ से जूम ने आज फाइनली एक स्टेडमेंट रिलीज कर दी जिसमें वो कहते हैं कि यार हमारे को जब से हम लॉंच हुए हमारे को कंपेटिशन मिलता रहा है हमारे उपर सेक्योर्टी के लिए क्लेम्स भी करें गए कि हम इन्सेक्योर है यह है वो है बड़ यार इन्होंने कहीं पर भी यह बात नहीं कहीं कि यार हमें जियो मीट से कोई प्रॉब्लम है जियो मीट का यूजर इंटरफेस जिट्टो सेम है सब सब्सक्राइब करें और इसी तरह अपना प्यार देते रही है सपोर्ट करते रही है और थैंक्यू गाइस झाल इंटर प्रॉब्लम आजर आगा